नमस्कार दोस्तों, मैं मुकुंद राउत, आपका स्वागत है लॉन्ड्री नॉलेज एंड chemicals में। दोस्तों, आजकल बहुत महँगे महँगे कपड़े आ रहे हैं तो आपका काम है कि अगर कपड़े तो चेक नहीं कर सकते, मगर जो महँगे कपड़े हैं तो वो जगह पे ही चेक करके लेना चाहिए, कहीं कलर लग गया है क्या, कहीं कपड़ा फटा है क्या, ये आप काउंटर पे ही चेक करके ले लीजिए, नहीं तो फिर प्रॉब्लम हो सकता है। बाद में आप वॉशिंग के टाइम, ड्राई क्लीन के टाइम में भी चेक करना ज़रूरी होता है। जैसे कि ये साड़ी हमने शॉप पे चेक करके लिया है, मगर दिखा नहीं है, और आप जब ड्राई क्लीन का प्रोसीजर चालू है तब हम इसको चेक कर रहे हैं। तो चेक करने में देख लीजिए कि ये साड़ी यहाँ पे फटी है, ये एसिड जैसा कुछ गिरा है दोस्तों, तो ये साड़ी फटी है। तो यहाँ पे ये गिर जाने के बाद में ये देख सकते हैं यहाँ पे भी गिरा है आर पार। तो हर लॉन्ड्री वालों को लगता है कि ये दाग है और ऐसे रेड दाग साड़ियों में होते हैं और वो उसको वॉश करने जाते हैं, ब्रश मारते हैं तो यहाँ पे साड़ी फट जाएगी, क्योंकि ये अनुभव से पता चलता है ये दाग नहीं है, यहाँ पे इफेक्ट हुआ है, ब्रश नहीं मारना है या फिर वॉश तक नहीं करना है, वापस दे देना है, नहीं तो ये साड़ी फटने वाली है, ये अनुभव से मालूम होता है। नए लॉन्ड्री वालों को लगता है ये दाग है तो क्या करते हैं, उसको ब्रश करते हैं, वॉश करते हैं, वहाँ से साड़ी फट जाती है। तो दोस्तों ये आपको ज़्यादा से ज़्यादा काउंटर पे ही साड़ियाँ चेक करके लेना चाहिए, जो महंगे कपड़े हैं चेक करके लेना चाहिए और कस्टमर को लाइव दिखाना चाहिए कि आपके कपड़े में कलर लगा है, आपका कपड़ा फटा है या आपका कपड़ा डैमेज है। नहीं तो दोस्तों कुछ लोग अच्छे होते हैं और कुछ लोग बुरे भी होते हैं। तो फिर कैसा है, आपके पास चार पाँच दिन हो गए, साड़ी आ गई है, आपने ड्राई क्लीन के टाइम में देख लिया, फिर कस्टमर को बुला के अगर बोलते हैं कि देखो आपकी साड़ी डैमेज है, तो वो कस्टमर कभी-कभी मानता नहीं है, क्योंकि वो बोलता है कि हमने तो पहनी है, पहले नहीं था, आपसे हो गया। तो फिर कस्टमर को भी कभी-कभी ये प्रॉब्लम मालूम नहीं होता है, वो अनजाने में हुए वाला होता है, उसको भी नहीं मालूम होता है, तो ये दिक्कत आती है। तो फिर उसको सबूत देना पड़ता है, देखो आपकी साड़ी जैसी को वैसी है, ये तेल के दाग वैसे है, ये फॉल जो है, ये फॉल मैले फॉल जैसे को वैसा है, हमने धोया नहीं। ये इतने सारे सबूत देने पड़ते हैं कस्टमर को, हमारे हाथ से नहीं हो गया, ये पहले का ही है, आपकी साड़ी हमने वॉश तक नहीं की। इतने सबूत देकर भी वो कस्टमर मानेगा ये गारंटी नहीं है। तो आपका काम ये है कि काउंटर पे आपको थोड़ा टाइम क्यों ना लगे, आपका टाइम वेस्टेज क्यों ना जाए, मगर ये पहले ये जो साड़ियाँ होती है देख के ही लेना चाहिए।
नहीं तो फिर उनका नंबर लेके पाँच दस मिनट के बाद में वो कस्टमर जाने के बाद आप चेक करो और तुरंत उनको कॉल करो अगर कोई दिक्कत होती है। मगर अगर आप दो चार दिन से उनको कॉल करेंगे तो ये दिक्कत आने ही वाली है। ये देख सकते हैं यहाँ पे फटे वाली है। कभी कभी कस्टमर यूज़ करता है तो उसको मालूम भी नहीं होता, अनजाने में हुए वाला होता है तो वो फिर हम दिखाते हैं लाइव उनको जगह पे, तो ये बोलता है कहाँ हो गया, पहले तो नहीं था, मगर हमने लाइव उनके सामने दिखाया तो वो हमें कुछ बोल नहीं सकता। मगर अगर वो साड़ी लेके हम चार पाँच दिन रखते हैं तो उसको बोलने को चांस है। ये एसिड टाइप कुछ गिरा है दोस्तों, अगर हम उसको एसिड टाइप भी कुछ बोल नहीं सकते, हम बोलेंगे एसिड टाइप गिरा है तो वो बोलेगा हमारे पास कैसा एसिड होगा, आपके पास ही केमिकल है, एसिड है तो आपसे ही हुआ होगा। इसलिए हम उसको एसिड विसिड कुछ बोल भी नहीं सकते। सिर्फ इतना बोल सकते हैं कि आपकी साड़ी डैमेज है और वो ड्राई क्लीनिंग के टाइम ने हमने चेक कर लिया तो हमने बाजू में रख लिया, तो ये आपका प्रॉब्लम है। तो मगर ये झमेला का ही काम हो जाएगा। पहले काउंटर पे पूरी साड़ियाँ डिटेल में चेक करके ले लीजिए, तब जाके ये ऐसा भी हो सकता है इसमें आपका कोई भी दोष नहीं है, मगर ये साड़ियाँ आपको भर के देना पड़े, क्योंकि सामने वाला कस्टमर आपको कैसा मिलेगा इसका कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि उसको मालूम, उसके भी मालूम नहीं होता ये प्रॉब्लम हुए वाला, और मालूम हुआ तो भी आपके साथ ये हादसा हो सकता है। इसलिए सावधान रहे, काउंटर पे ही महंगे कपड़िया कपड़े साड़ियाँ चेक करके ही ले ले, ताकि ये फिर ये नौबत ना आ जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।